आत्म अनुभव का रहस्य। तो आत्म अनुभूति किसे कहते हैं, <clears throat> इस पर हम थोड़ी चर्चा करेंगे। आत्म अनुभव क्या है और आत्म अनुभूति किसे कहते हैं, इसका रहस्य क्या है, और आत्म अनुभव होना कब समझा जाएगा कि आत्म अनुभव हो रहा है, ये सब बातें हैं। तो कुछ बातें, कुछ गूढ़ बातें, कुछ गूढ़ तथ्य आत्म अनुभव के विषय में आदि गुरु शंकराचार्य रखते हैं। सबसे पहली बातें तो ये है कि इस आत्म अनुभूति की जो वास्तविक अभिव्यक्ति है वो कभी नहीं होती। सबसे बड़ा रहस्य इसमें यही है कि आत्म अनुभूति की अभिव्यक्ति होती है, परंतु जो वास्तविक अनुभूति है वो कभी नहीं होती। तो आदि गुरु शंकराचार्य इस विषय को समझाने के लिए कुछ इंद्रिय अनुभूतियों को भी लेते हैं जो कि होती अपने आप में है, जैसे कि भूख का लगना, ठीक है, निद्रा के बाद आनंद का अनुभव करना, पेट का भर जाना, आपने भोजन किया पेट भर गया, क्या पेट भर गया ये बताने के लिए कोई बाहर से आता है? कोई नहीं आता। आपको स्वतः ही पता चलता है कि पेट भर चुका है, कोई बाहर से आपको बताने नहीं आता इस बात को। नींद पूरी हो गई है ये भी कोई बाहर से बताने नहीं आता, आपको स्वयं पता चलता है आपने बहुत अच्छी नींद ली है, आप गहरी निद्रा में गए, सोए, आनंद उठाया आपने, आपको स्वयं ही पता चलता है, कोई बाहर से बताने नहीं आता। तो आत्मा अनुभूति से संबंधित जो अनुभव हैं, चाहे वो आत्मा का अनुभव हो, चित्तवृत्ति निरोध का अनुभव हो, आत्मा में स्थित होने का अनुभव हो, यह कोई बाहर से बताने नहीं आएगा। जिन लोगों ने अनुभव किया उन्होंने कुछ बातें लिखी हैं, उससे आप प्रेरणा ले सकते हैं। लेकिन अगर कल्पना करेंगे कि हमें भी ऐसा ही अनुभव हो तो वो कल्पना होगी, वो आत्म अनुभूति नहीं होगी। अगर लिखा है कि भाई भ्रिकुटी के मध्य में ज्योति दिखाई देती है, कहीं पर लिखा है, मान लीजिए भ्रिकुटी के मध्य में यहां ज्योति दिखाई देती है और आप कल्पना करने लगो कि मैं अपने भ्रिकुटी के मध्य में ज्योति देख रहा हूं, तो वो कल्पना कोई अनुभूति नहीं है, वो कल्पना कोई अनुभूति नहीं है, फिर वो तो कल्पना है। और वास्तव में जो अनुभूति है वह तो कल्पातीत है, निर्विकल्प है।
तो वैसी अवस्था में, हाँ वैसे तो ज्योति का दिखाई देना और भी कई DHYAN YOG ही चैनल के माध्यम से, Divya Srijan के माध्यम से DHYAN YOG का COURSE होता है, ONLINE COURSE होता है। माहौल सुधर जाए, मौसम का माहौल और कोरोना वायरस का माहौल सुधर जाए तो ऑफलाइन भी कार्यक्रम चलेंगे, उसकी भी तैयारी है। लेकिन जब भी ऑफलाइन करने जाओ तो अभी ये कोरोना के टाइम में कुछ ना कुछ तो आ ही जाता है। वैसे तो चलिए अभी कोई बहुत, अ, वायरस का बहुत ज़्यादा प्रकोप, भयावह प्रकोप नहीं दिख रहा, लेकिन प्रकोप तो है, बहुत तेज़ी से फैल रहा है अभी भी। हाँ ठीक है, लोग बहुत ज़्यादा बीमार नहीं पड़ रहे हैं, लेकिन बीमार पड़ रहे हैं। तो इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए अभी ऑफलाइन अनिश्चित काल तक बंद है, नहीं होने वाला है ऑफलाइन कार्यक्रम अनिश्चित काल तक। माहौल सुधरेगा, शायद एक महीना बाद सुधर जाए, दो महीना बाद सुधर जाए, और लगेगा तो फिर जरूर ही ऑफलाइन कार्यक्रम भी जरूर किए जाएँगे, अलग-अलग जगहों पर किए जाएँगे। कुछ लोग पूछ रहे थे ऑफलाइन कार्यक्रम के संदर्भ में, इसलिए आपको बता दिया। तो ध्यान के द्वारा होने वाली अनुभूतियां कोई कल्पना नहीं होती, वह कल्पना का विषय नहीं होता कि ध्यान में प्राप्त अनुभूतियां आपकी कोई कल्पना नहीं है, वो तो अनुभव है। तो आत्म अनुभव को भी आदि गुरु शंकराचार्य स्वयं में प्राप्त होने वाला अनुभव बताते हैं कि जैसे भूख लगी है, भूख का अनुभव व्यक्तिगत होता है, आपको लगी है तो आप ही अनुभव करते हैं, दूसरा नहीं अनुभव करता। भोजन आपने किया, आपका पेट भर गया, अब आपको खाने की ज्यादा आवश्यकता नहीं है, ये बात भी आपको अपने भीतर ही अनुभव होता है, कोई बाहर से बताने नहीं आता कि भाई तुम्हारा पेट भर गया, कोई बाहर से कहने नहीं आता कि भाई तुम्हारा पेट भर गया, जी नहीं, आपको ही पता चलता है कि पेट भर गया। वैसे ही मोक्ष हमें मिलेगा, कैसे पता चलेगा? खुद ही पता चलेगा, खुद ही पता चलता है स्वयं ही। जो लोग सही तरीके से अभ्यासरत हैं DHYAN YOG में, वो बहुत सारी अनुभूतियां करते हैं, निर्विचार की अवस्था का अनुभव करते हैं वो, जैसे सारे विचार शून्य हो गए, ऐसा अनुभव करते हैं वो DHYAN YOG सही से करने वाले। जिन्होंने कुछ COURSE किया लेकिन कोई प्रैक्टिस नहीं करते, तो क्या अनुभूति होगी उनको? COURSE तो किया लेकिन अगर अभ्यास नहीं करते तो अनुभव, अनुभव भी कहाँ से आएँगे फिर। लेकिन जो अनुभव करते हैं, फिर भी ज़्यादातर लोग जहाँ तक मुझे लगता है COURSE करने वाले अनुभव करते हैं, उनसे बातचीत होती है तो बताते हैं कि हाँ हम अभ्यास करते हैं और अनुभूतियां भी करते हैं, मन की शांति, स्थिरता, विचार शून्यता, फिर साथ ही नाद श्रवण होना, प्रकाश दिखाई देना, ऐसी भी कई चीज़ें होती हैं।
ठीक? तो ये सारी चीजें चलती हैं, तो यह सब भी होता है। तो अनुभव जो है वो अपना व्यक्तिगत है, कोई बाहर से आपको बताने नहीं आएगा। यही सबसे बड़ा रहस्य है आत्मानुभूति में। बाहर के विचार या शास्त्रों के वाक्य आपको प्रेरणा दे सकते हैं, लेकिन जो होना है वो अपने भीतर ही होगा, बाहर कुछ भी नहीं होगा। ठीक? तो इसलिए हमें DHYAN YOG की साधना निधिध्यासन में रत रहना चाहिए, करते रहना चाहिए, तो निश्चय ही हम बहुत तरह की अनुभूतियां प्राप्त करते हैं। अब आत्म अनुभूति कब होगी? बहुत तरह की अनुभूतियां होती हैं, क्या सब आत्म अनुभूति हैं? सब आत्म अनुभूति के मार्ग में हैं। सब आत्म अनुभूति है ऐसा स्वीकार वेदांत साहित्य विवेक चूड़ामणि नहीं करता है कि सारी अनुभूतियां आत्म अनुभूति है। जी नहीं, आत्म अनुभूति के मार्ग में हैं आप। तो वो आत्मानुभूति वो उस क्षण को बताते हैं जब ब्रह्म और आत्मा का एकत्व बोध हो जाए, जब पूर्ण शून्यता का अनुभव हो जाए, तब आत्म अनुभूति की मान्यता है। उसके पहले आपको घट के भीतर प्रकाश दिखाई देना, नाद सुनाई देना, यह सब मार्ग में प्राप्त होने वाली अनुभूतियां हैं, श्रेष्ठ अनुभूतियां हैं। परंतु आत्म अनुभूति तो जब निर्विकल्प अवस्था में, समाधि की अवस्था में जाकर ही पूर्ण आत्म अनुभूति की उपलब्धि हो पाती। ऐसा विचार यहां पर विवेक चूड़ामणि के अंतर्गत दिया गया है। तो आइए हम इसको देखते हैं, आत्म अनुभव के विषय में क्या कहते हैं। निरस्तरागा निरपास्त भोगा शांता सुदांता यतयो महंता महयंता विज्ञाय तत्वम परमेतदन्ते प्राप्ता पराम निर्वृति मात्म योगात। जिनका किसी भी वस्तु में राग नहीं, अनुराग नहीं और भोग का भी सर्वथा अंत हो गया है, तथा जिनका चित्त शांत एवं इंद्रिय संयत है, वो महात्मा जन, वो योगी जन ही इस परम तत्व को जानकर अंत में इस अध्यात्म योग के द्वारा परम शांति को प्राप्त होते हैं। यह अध्यात्म योग है क्योंकि आत्मा को जानने की प्रक्रिया ही अध्यात्म योग है। भवानपीदम परतत्त्वमात्मनः स्वरूपमानंद घनम विचार्य विधूय मोहम स्वमनः प्रकल्पितम मुक्तः कृतार्थो भवतु प्रबुद्धः। अतः हे वत्स, तुम भी आत्मा के इस परम तत्व और आनंद घन स्वरूप का विचार करते हुए अपने मनः कल्पित मोह को छोड़कर मुक्त हो जाओ और इस प्रकार अज्ञान निद्रा से जागकर कृतार्थ हो जाओ।
ठीक। आत्मा के इस परम तत्व को आनंद घन स्वरूप का विचार करते हुए अपने मन कल्पित मोह को छोड़कर मुक्त हो जाओ। ठीक। समाधिना साधु विनश्चल विनश्चलात्मना पश्यात्म तत्व स्फुट बोध चक्षुषा निसंशयम सम्यक व्यक्षित तस्ये श्रुतः पदार्थो न पुनर्विकल्पयते। समाधि के द्वारा ही भली प्रकार निश्चल होकर चित्त और विकसित ज्ञान नेत्रों से इस आत्म तत्व को जानो, आत्म तत्व को देखो। समाधि के द्वारा भली प्रकार निश्चल हुए चित्त, जिस चित्तवृत्ति का निरोध हो चुका है वो निश्चल चित्त है, विकसित ज्ञान नेत्रों से, विकसित ध्यान के द्वारा जो ज्ञान नेत्र विकसित होते हैं, DHYAN YOG के द्वारा ज्ञान नेत्र विकसित होते हैं, उन विकसित नेत्रों से आत्मा को देखो, जानो। क्योंकि यदि सुना हुआ पदार्थ निसंदेह होकर भली प्रकार देख लिया जाए तो उसके विषय में फिर कोई संशय नहीं रहता। इसलिए तुम देखो, इसलिए तुम जानो। इसलिए आदि गुरु शंकराचार्य कहते हैं कि ना गच्छति प्राणम व्याधिर औखद शब्दता बिना अपरोक्ष अनुभवम ब्रह्म शब्दार्णम उच्यते। अर्थात कि जिस प्रकार से मात्र औषधि का नाम लेने से व्याधि दूर नहीं होती, अगर किसी को बुखार है तो वो क्रोसिन क्रोसिन पारासीटामोल पारासीटामोल का नाम जपेगा तो क्या बुखार दूर हो जाएगा? जी नहीं। मात्र नाम लेने से बुखार दूर नहीं होता। वैसे ही ब्रह्म शब्दार्णम उच्यते बिना अपरोक्ष अनुभवम, प्रत्यक्ष अनुभूति के, बिना प्रत्यक्ष अनुभूति के मात्र नाम लेने से या नाम श्रवण कर लेने से, बातों को सुन लेने से, आत्मा के बारे में सुन लेने से, आत्मा के बारे में चर्चा कर लेने से किसी को आत्म अनुभव नहीं होता। इसलिए बात आदि गुरु शंकराचार्य ने कही, न गच्छति विना प्राणम व्याधिरौषध शब्द, तब बिना अपरोक्ष अनुभवम, जब तक प्रत्यक्ष अपरोक्ष, प्रत्यक्ष अपरोक्ष का मतलब जिसका कोई परोक्ष ना हो, जिसका कोई मीडियम ना हो, सीधा डायरेक्ट परसेप्शन, अपरोक्ष अनुभूति, अपरोक्ष माध्यम से उस आत्म तत्व को देख लो, तत्व रूप में उसे जान लो, वो तत्व रूप में दिखाई देगा, कोई शरीर रूप में नहीं दिखाई देगा वो। तो आत्म तत्व को देखो, क्योंकि यदि सुना हुआ पदार्थ निसंदेह होकर भली प्रकार देख लिया जाता है, अगर जिसके बारे में आपने सुना है उसका अनुभव भी प्राप्त कर लिया जाए साथ में, तो विश्वास दृढ़ हो जाता है और संशय नहीं होता, संशय नहीं रहता, उस विषय में संशय नहीं रहता।
स्वस्या विद्या बंध संबंध मोक्षात सत्य ज्ञानानंद रूपात्म लब्धौ शास्त्रम युक्तिर देशिकोक्ति प्रमाणम शांतः सिद्धा स्वानुभूति प्रमाणम। अपने अज्ञान रूप बंधन का संसर्ग छूट जाने से, अपने अज्ञान रूप बंधन का संसर्ग छूट जाने से, अज्ञान दूर हो जाने से जो सच्चिदानंद स्वरूप आत्मा की प्राप्ति होती है, उसमें शास्त्र, युक्ति, गुरु वाक्य और अंतःकरण से सिद्ध होने वाला अपना अनुभव प्रमाण होता है। जो बातें शास्त्रों में आत्मा के विषय में बताई गई है, जो बातें गुरु से आपने आत्मा के विषय में, गुरुजनों से आपने आत्मा के विषय में सुनी है, अब वो बातें प्रमाण ना होकर अपना अनुभव प्रमाण बन जाता है जब आप अनुभव कर लेते हैं, आत्म तत्व को जान लेते हैं, उसका अनुभव कर ले जाते, कर लेते हैं, तो अब आपको प्रमाण के लिए तर्कों की आवश्यकता नहीं है, तर्कों की आवश्यकता नहीं है। अगर आपको मैं एक हरी मिर्च पकड़ा दूं और कहूं कि बहुत मीठी है, आप खा लो, तो क्या आप खा लेंगे? तो क्या आप खा लेंगे? नहीं खाएंगे। मैं एक पुस्तक निकाल के दिखा दूं कि देखो इस पुस्तक में लिखी है कि यह मिर्च बहुत मीठी होती है, तो भी आप नहीं खाएंगे, क्योंकि आपका अनुभव है कि मिर्च कभी भी मीठी नहीं होती, वह तो तीखी होती है। आपका अनुभव है। इसलिए अब किताबों में क्या लिखा है और क्या नहीं लिखा है, कौन क्या कहता है और कौन क्या नहीं कहता है, इस बात का कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि आपने अनुभव कर लिया है। और जब आपने अनुभव कर लिया है तो फिर कोई फर्क नहीं पड़ता कहाँ, फिर हाँ ठीक है, पहले वो चीजें महत्व रखती थी प्रेरणा के लिए, इसलिए यहां पर कहा जा रहा है शास्त्रम युक्तिर देशिको देशिकोक्ति प्रमाणम चांत सिद्धा स्वानुभूति प्रमाणम, कि सिद्धों के वचन, शास्त्रों के वाक्य, युक्तियां, ये जितनी भी बातें हैं अंतःकरण में सिद्ध हो जाती हैं। जब हम उस आत्म तत्व का अनुभव कर लेते हैं तो अंतःकरण में ही ये बातें सिद्ध हो जाती हैं, और फिर अंतःकरण में जो अनुभव प्राप्त हुआ वही हमारे लिए प्रमाण होता है। जो योगी हैं अपनी योग साधना के मार्ग पर शास्त्रों के कथन से नहीं चलते, बल्कि उन्होंने स्वयं DHYAN YOG करते हुए जो अनुभव प्राप्त किया है उसी पर आधारित होकर चलते हैं। इसलिए यहां पर DHYAN YOG का COURSE करवाया जाता है, और जो बातें बताई जाती हैं कि DHYAN YOG से ऐसी अनुभूति प्राप्त होगी, तो COURSE करने वाले लोग अगर सही से साधना करते हैं तो वो ऐसा अनुभव भी प्राप्त कर लेते हैं। और कई लोग अनुभव प्राप्त कर कर बताते भी हैं कि हाँ, हम ऐसे ऐसे अनुभवों से गुजर रहे हैं, ऐसे ऐसे अनुभव हम कर रहे हैं।
तो अनुभव ही प्रमाण हो जाता है फिर। फिर शास्त्र में लिखा है, दूसरों को समझाने के लिए शास्त्र का आधार लेना पड़ेगा, परंतु खुद के लिए तो साधना का अनुभव, DHYAN YOG का अनुभव ही प्रमाण हो जाता है, वही प्रेरणा भी बन जाता है। प्रमाण और प्रेरणा दोनों बन जाता है। ठीक। बंधो मोक्षश्च तृप्तश्च चिंतारोग्य क्षुधाधयः स्वेनैव वेद्या यज ज्ञानम परेशामानुमानिकम। बंधन, मोक्ष, तृप्ति, चिंता, आरोग्य और भूख। बंधन क्या है, मोक्ष क्या है, तृप्ति क्या है, चिंता क्या है, आरोग्य क्या है और भूख क्या है, अपने आप ही जाने जाते हैं, कोई बाहर से नहीं बताने आएगा। आत्म अनुभूति होगी तो अंदर ही अंदर पता चलेगा, कोई बाहर से बताने नहीं आएगा। तो बंधन है, हम बंधन में हैं, यह हमें अनुभव होना चाहिए कि हम तो, हमारा जीवन तो बंधन में है। शुरुआत में लोगों को नहीं लगता, लेकिन बाद में उनको पता चलता है कि हमारा जीवन तो भाई बंधन में है। बाद में उनको पता चलता है कि भाई हम तो मजबूर हैं, उम्र होने पर हम बंधन में जीवन है, ये शरीर ही सबसे बड़ा बंधन है, ऐसा। तो ये अपने आप में अनुभव होने वाली चीज है, कोई बाहर से बताने वाली चीज नहीं है। हाँ, बाहर से अगर संत महात्मा या कोई शास्त्र ऐसा कहते हैं कि शरीर बंधन है, जीवन बंधन है, तो ठीक है, उस पर विचार करना चाहिए, लेकिन जीवन में स्वयं ही समझ में आ जाना चाहिए। आदि गुरु शंकराचार्य के जो ये, ये जो अद्वैत वेदांत का साहित्य है, वेदांत साहित्य विवेक चूड़ामणि, बहुत प्रैक्टिकल बातों पर डिपेंड करता है। या कोई भी चीज मानने के लिए नहीं कहता है या आप वैसे कहा गया तो आप मान लो, जी नहीं। संसार बंधन है, यह हमें स्वयं ही समझ में आना चाहिए। और उम्र के एक पड़ाव पर प्रत्येक व्यक्ति को समझ में आता है कि यह शरीर, यह संसार और तरह-तरह के जो विकार हैं वह एक बंधन ही है। स्वयं ही समझ में आने लग जाता है। और जब स्वयं समझ में आ जाएगा, बंधन समझ में आ जाएगा, तो मोक्ष की कामना भी स्वतः ही प्रकट हो जाएगी। मोक्ष प्राप्त करने की कामना ब्रह्म कामना कहा उसे, ब्रह्म वासना कहा गया उसे। आदिगुरु शंकराचार्य विवेक चूड़ामणि में ब्रह्म वासना कहते हैं। अगर आप सुनते आए हैं विवेक चूड़ामणि तो पीछे ब्रह्म वासना की चर्चा हो चुकी है। तो यह शरीर बंधन है, यह संसार बंधन है, ये स्वयं में जिस दिन अनुभव हो गया उस दिन एक स्वाभाविक और प्राकृतिक रूप से मोक्ष की कामना, मोक्ष की वासना भी पैदा हो जाएगी, और वो होनी चाहिए, और वो होनी चाहिए। ठीक है, वो भी फिर पैदा हो जाएगी, अपने आप स्वतः ही पैदा हो जाएगी। तो वो इसीलिए बंधन और मोक्ष, तृप्ति और चिंता, आरोग्य और भूख अपने आप ही जाने जाते हैं। दूसरों को उनका जो ज्ञान होता है वह तो केवल अनुमानिक होता है। दूसरों को उनका जो ज्ञान होता है वह अनुमानिक होता है। जैसे मान लीजिए आपके चेहरे को थका हुआ चेहरा देखा किसी ने, आपके चेहरे पर थोड़ी थकान है और किसी ने पूछ दिया, लगता है तुम्हें भूख लगी है, प्यास लगी है, पानी पियोगे क्या? तो उसने एक अनुमान लगाया, जैसे धुएं को देखकर अग्नि का अनुमान लगाया जाता है। जैसे लोग कहते हैं कि भाई किसी के चेहरे पर बहुत तेज दिखाई दे रहा है तो ओ भाई लगता है कोई पहुंचे हुए महात्मा हैं, योगी हैं। वाणी में ओज दिखाई दे रहा है तो आपको लगेगा कि भाई कोई साधक है, तभी वाणी में इतना ओज आ रहा है। तो कुछ इस तरह की बातें आपके मन में आ जाएंगी, कुछ इस तरह की बातें, ये अनुमान आपने लगाया है, यह आपने अनुमान लगाया है, यह कोई फैक्ट नहीं है, प्रमाण नहीं है, यह अनुमान है। तो बाहर के लोग अनुमान लगा सकते हैं कि आपको भूख लगी है या आप एक एनलाइटेंड सोल हैं, इस तरह से लोग बोलते हैं, आप एक जागृत व्यक्ति हैं, आध्यात्मिक रूप से जागृत व्यक्ति हैं। कोई बाहर का व्यक्ति अनुमान लगा सकता है, लेकिन जो वास्तविक अनुभूति है वो तो स्वयं से स्वयं के भीतर ही जानी जाती है, बाहर से कोई नहीं बता सकता उसके लिए। बाहर से लोग अनुमान लगा सकते हैं, बस इतना ही हो सकता है। तो बाहर से अनुमानिक होती है, यही आदि गुरु शंकराचार्य यहां पे कह रहे हैं कि बाहर से आत्मानुभूति अनुमानिक है। ठीक, स्वेनैव विद्या यज ज्ञानम परेशामानुमानिकम, अर्थात दूसरों को उनका जो ज्ञान होता है वह तो केवल अनुमानिक ही है, परंतु बंधन, मोक्ष, तृप्ति, चिंता, आरोग्य और भूख आदि तो अपने आप ही जानने वाले विषय हैं। ये अपने आप में स्वयं के भीतर स्वयं में ही जाने जाते हैं, बाहर से नहीं जाने जाते। ठीक, दूसरों को उनका जो ज्ञान होता है, आप एक ज्ञानी पुरुष हैं, अगर किसी को पता चलता है कि आप एक ज्ञानी पुरुष हैं तो यह उस, उस व्यक्ति का आपके प्रति एक अनुमान मात्र है, वह अनुमान है, इन्फरेंस है कि उसने आपके विचारों, आपके ज्ञान, आपकी साधना, आपके विवेक, आपके ओज को देखकर उसने मान लिया कि आप एक ज्ञानी पुरुष हैं। ये उसने अनुमान लगा लिया। अनुमान, ये बात नहीं कहा जा रहा कि अनुमान गलत होगा, सही भी हो सकता है। गलत होने की संभावना अनुमान में बहुत कम होती है। ठीक, तो उसका एक अनुमान हो सकता है, लेकिन वास्तव में जो अनुभूतियां हैं, जो आत्म अनुभूति है, वह स्वयं के भीतर स्वयं से जानी जाती हैं, बाहर से नहीं जानी जाती हैं। ठीक है, वो अपना अनुभव होता है। जैसे भूख है तो भूख आपको लगी है, ये सिर्फ आप जान सकते हो, कोई दूसरा व्यक्ति नहीं जान सकता कि आपको भूख लगी है। अगर वो जान लेता है, अगर वो ये कहता है कि लगता है आपको बहुत तेज भूख लगी है, तो वो एक अनुमान लगा रहा है, उसका ज्ञान अनुमानिक होगा फिर। ठीक, जो आत्मानुभूति होगी वो तो आपको अपने आप में ही होगी, वैसे जैसे कि भूख आपको ही लगेगी। आगे कहते हैं, इसी विषय को बढ़ाते हुए, समझाते हुए।
तटस्थिता बोधयन्ति गुरुवः श्रुतयो यथा प्रज्ञैव तरे द्विद्वा निश्वरानुगृह्य गृहीतया। श्रुति के समान गुरु भी ब्रह्म का केवल तटस्थ रूप से ही बोध कराते हैं। श्रुति के समान। अब देखिए, अब यहां पर बहुत ही अच्छा विषय यह है, वैसे अलग से व्याख्यान में इस विषय को लेना था, कोशिश करेंगे अलग से इस, इस विषय को व्याख्यान में लेंगे कि गुरु जो है वह ब्रह्म का कैसा ज्ञान करवाएगा। गुरु लोग ब्रह्म ज्ञान देते हैं, ब्रह्म ज्ञान के नाम पर देते हैं और घोषणा कर देते हैं, बेटा तू ब्रह्म ज्ञानी हो गया, अपने चेला को ब्रह्मज्ञानी घोषित कर देते हैं और तुम सारे ब्रह्मज्ञानी मिलकर संगठित हो जाओ, एक साथ रहो, कुछ ऐसे ही बातें सिखा देते हैं। फिर लोग ब्रह्मज्ञानियों की सेना भी खड़ी कर लेते हैं, लिख देते हैं बड़े बड़े बोर्डों पर ब्रह्मज्ञानियों की सेना, ऐसा भी लिख देते हैं। अब आदि गुरु शंकराचार्य गुरु क्या देता है? तटस्थिता बोधयंती गुरुवः श्रुतयो यथा प्रज्ञैव तरे द्विद्वा निश्वरानुगृहीतया। श्रुति के समान, श्रुति जैसे, श्रुति मतलब जैसे वेद हैं हमारे, उसी की तरह गुरु भी ब्रह्म का केवल तटस्थ रूप से ही बोध कराते हैं। अब भाई किसी को बुरा लगे तो कृपया बुरा मत मानिएगा, हो सकता है आपके गुरुजी ब्रह्म ज्ञान देते हो आप। 477 नंबर श्लोक विवेक चूड़ामणि जाके पढ़ लीजिएगा, 477 श्लोक विवेक चूड़ामणि जाके पढ़ लीजिएगा। तटस्थिता बोधयंती गुरुवः श्रुतयो यथा, श्रुति के समान गुरु भी ब्रह्म का केवल तटस्थ रूप से ही बोध कराते हैं। विद्वान को चाहिए कि अपनी ही ईश्वरानुगृहीति से, अर्थात अपने प्रयास से, ईश्वरानुगृहित बुद्धि से उसका साक्षात का साक्षात अनुभव करके इस संसार सागर के पार हो जाए। मतलब अपने प्रयास से गुरु भी तटस्थ अनुभव कराते हैं, मतलब उंगली पकड़वाते हैं। जैसे श्रुतियां उंगली पकड़वा रही हैं कि निधिध्यासन करो, चिंतन करो, मनन कर, करो, वारे आत्मा श्रोतव्यो मंतव्यो द्रष्टव्यो निधिध्यासतव्यो। ठीक, जैसे शास्त्र कह रहे हैं वैसे गुरु भी आपको ब्रह्म का तटस्थ बोध ही करवा सकते हैं। आपको एक तटस्थ बोध करवाने का मतलब किनारे पे ले जाना, तट पे ले जाना, समंदर के किनारे ले जाके छोड़ दिया, बेटा तो तैरना तो तुझको ही है, तैरना तो तुझको ही है।
थोड़ा सा यहां पर यही शास्त्र विचार करना चाहिए, क्योंकि पीछे मैंने कुछ इसी विषय में कुछ कहा था तो कुछ लोगों ने वीडियो के नीचे कमेंट किया था कि आप अपनी बात बताइए, दूसरे संस्थाओं की बातें मत कीजिए। मैं किसी संस्था का नाम लेके बात नहीं कर रहा, मैं बस इतना कह रहा हूं कि कोई भी आपको कहता है कि मैं ब्रह्म ज्ञान दे दूंगा, मैं तो चुटकी बजा के सीधा उस लोक में ले जाऊंगा, मैं तो सीधा पार करा दूंगा, तो उसे विवेक चूड़ामणि का अध्ययन करना चाहिए। अगर जहां पर भी आप अगर ब्रह्म ज्ञान की चर्चा सुनते हो कि फलाने गुरुजी ब्रह्म ज्ञान दे रहे हैं या फलानी संस्था ब्रह्म ज्ञान दे रही है, उसे विवेक चूड़ामणि का थॉरो अध्ययन कर लेना चाहिए। छोटा मोटा अध्ययन नहीं कि कहीं से कोई श्लोक उठा लिया, कहीं से कोई श्लोक रट लिया, पूरा पढ़ लेना चाहिए। तो यहां पर इस श्लोक में आत्म अनुभूति में आदि गुरु शंकराचार्य कहते हैं कि जिस प्रकार से श्रुति है वैसे ही गुरु भी तटस्थ बोध ही करवाते हैं। मतलब किनारे की चीजें आपको किनारे पर लाकर खड़ा करते हैं, आपको ट्रैक पर ले आते हैं। कम ऑन द ट्रैक, जैसे कि एक रनिंग ट्रैक है, रिले रेस हो रहा है, तो उसमें ट्रैक पर धावक जो है, जो रनर है, वो ट्रैक पर दौड़ेगा। तो कोच का काम है उसको ट्रैक बताना कि भाई तुम्हारा ये ट्रैक है, तुम्हारा ये ट्रैक है, तुमको इस ट्रैक पर दौड़ना है, तुमको उस ट्रैक पर दौड़ना है। तो गुरु भी यही काम करता है, आपको ट्रैक पर ले आता है, आपको तटस्थ बोध कराता है, आपको तट पर ले आता है। आप तट पर आ गए, आपको बता दिया गया कि भाई ये चीज है, इसमें तुमको गहराई में जाना है, DHYAN YOG करना है, तुम अब DHYAN YOG करो, गहराई में उतरना, गोता लगाना तुम्हारा काम है, उस आत्म अनुभव, अनुभव को प्राप्त करना तुम्हारा कार्य है। तुम अपने प्रयास से, तुम अपने, अपनी जो तुम्हारी इच्छा शक्ति है, विल पावर है, उससे तुम आगे बढ़ोगे। इसलिए यहां पर कहा कि ज्ञानी साधक को चाहिए कि अपनी ही ईश्वरानुग्रहित बुद्धि से, ईश्वरानुग्रहित बुद्धि से ईश्वर को, तात्पर्य है कि तरे दी द्वानिश्वरानुग्रहितया, अर्थात ईश्वर को ग्रहण करने वाली जो आपकी बुद्धि है उससे इस संसार सागर को पार हो जाए। ठीक है, जो इच्छा शक्ति है उसके अंदर जो विल पावर है, उसके अंदर जो संकल्प शक्ति है साधना करने की, भव सागर से पार उतरने की, उसका प्रयोग करते हुए वह DHYAN YOG कर-, करते हुए स्वतः आगे बढ़े। कोई भी आपको श्रुति हो या गुरुजी हो, महान से महान गुरुजी हो, वो आपको उस तट पर ले जाएंगे और प्रेरणा देंगे अच्छे से कि भाई इस पर आगे बढ़ना है, मैं तुम्हारे साथ हूं। गुरु का काम है मैं तुम्हारे साथ हूं, तुम आगे बढ़ो। लेकिन आगे तो शिष्य को ही बढ़ना है, गुरुजी तो बस मार्ग दिखाएंगे और तट पर ले जाएंगे, यहां से आगे बढ़ना, ट्रैक पर लाकर खड़ा कर देंगे। ये गुरु का काम, ठीक। इसीलिए मैं कहता हूं कि जब भी आप किसी गुरु के पास जाएंगे, वो ब्रह्म ज्ञान का मार्ग दे सकते हैं, ब्रह्म ज्ञान नहीं दे सकते हैं। वो तो आपको स्वतः ही प्राप्त करना है, स्वयं ही प्राप्त करना है, वह तो आत्म अनुभव का विषय है। मार्ग दे सकते हैं, ज्ञान नहीं दे सकते। आप मार्गी बन सकते हो, ठीक है। ज्ञान तो आपको अपने भीतर स्वतः ही आत्म अनुभव से प्राप्त होगा, आत्म अनुभव से प्राप्त होगा, ठीक। तो इस तरह से इस विषय को हमें समझना चाहिए, आत्म अनुभव का विषय। तो आत्म अनुभवों के रहस्यों के बारे में ही बताते हुए सारी बातें कही जा रही हैं। स्वानुभूत्या स्वयं ज्ञात्वा स्वमात्मनं खंडितं संसिद्धः ससुखम तिष्ठे निर्विकल्पात्मानात्मनि। अपने अनुभव से अखंड आत्मा को स्वयं जानकर सिद्ध हुआ साधक योगी निर्विकल्प भाव से आनंद पूर्वक सदा आत्मा में ही स्थित रहता है। अपने ही अनुभव से अखंड आत्मा को स्वयं जानकर, अपने आत्म अनुभव से, किसी दूसरे के अनुभव से नहीं। कोई दूसरा व्यक्ति बोलेगा कि नहीं आत्मा ऐसा ऐसा, तो हम उसका चिंतन नहीं। अपने अनुभव से स्व अनुभूत्या स्वयं ज्ञात्वा, ये लिखा जा रहा है, स्व अनुभूत्या स्वयं ज्ञात्वा स्वमात्मानं खंडितम, अपने अनुभव से अखंड आत्मा को स्वयं जानकर सिद्ध हुआ पुरुष निर्विकल्प भाव से आनंद पूर्वक सदा आत्मा में ही स्थित रहे। ठीक। वेदांत सिद्धांत निरुक्त रेशा ब्रह्मैव जीव सकलम जगच्च अखंड रूप स्थिति रेव मोक्षो ब्रह्मा द्वितीय श्रुतय प्रमाणम। वेदांत का सिद्धांत तो यही कहता है कि जीव और संपूर्ण जगत केवल ब्रह्म ही है। कल वाली बात, सब कुछ ब्रह्म ही है, ब्रह्म के अलावा दूसरा कुछ नहीं। वेदांत का सिद्धांत तो यही कहता, वेदांत सिद्धांत निरुक्तिरेषा, वेदांत सिद्धांत निरुक्तिरेषा ब्रह्मैव जीव सकलम जगच्च अखंड रूपस्थितिरेव मोक्षो ब्रह्मा द्वितीय श्रुतयः प्रमाणम। वेदांत का सिद्धांत कहता है कि जीव और संपूर्ण जगत तो केवल ब्रह्म ही है और उस अद्वितीय ब्रह्म में निरंतर अखंड रूप से स्थित रहना ही मोक्ष है। मोक्ष क्या है? उस आत्मा में अखंड रूप से अपनी स्थिति को स्थापित कर लो, बस मोक्ष हो गया समझो। यह मोक्ष की अवस्था है कि पूर्णतः उस ब्रह्म में अपने आप को स्थित कर लेना।
कोई अलगाव का कोई भान नहीं होना, सारे वृत्तियों का जब निरोध हो जाएगा तो अलगाव का कोई भान रहेगा भी नहीं। तो ब्रह्म अद्वितीय है, इस विषय में श्रुतियां प्रमाण हैं, वेद प्रमाण है इस विषय में। तो इस प्रकार से आत्म अनुभव की चर्चा आदि गुरु शंकराचार्य करते हैं, जो कि बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर करती हैं, बहुत सारी बातों को समझा रही हैं, बहुत सारे गुण रहस्य को समझा रही हैं। ठीक है, तो ये आत्म अनुभव का रहस्य था, आत्म अनुभव से संबंधित ये चर्चा थी जो आदि गुरु शंकराचार्य ने यहाँ पर की है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आपके कमेंट्स, आपके टिप्पणियों की बारी है, अब उसको हम देख लेते हैं, आपकी टिप्पणियां क्या कहती हैं। आइए, विक्रम सिंह जी बहुत बहुत अभिनंदन है आपका। हरिमोहन गुप्ता जी, बलदाऊ नाथ योगी जी, सत्ता ब्रह्म की लेकिन माया और जीव भी सत्य हैं, कृपया बताएं। माया और जीव मिथ्या है, इंद्रिय जगत में सत्य प्रतीत होते हैं, प्रतीत होते हैं लेकिन है नहीं, मिथ्या है। बलदाऊ नाथ योगी, विंदेश्वर मिश्रा जी बहुत अभिनंदन। रूपलाल विश्वकर्मा जी, theosophist charity, to what extent is it possible to discuss the soul? I don't know at what extent we can discuss the soul. Soul आत्मा नहीं है। Soul is the concept from biblical text, not from Vedic text. Atma is a concept from Vedic text. Atma is not soul. आत्मा को कभी सोल नहीं समझना चाहिए, क्योंकि आत्मा परम सत्ता है, सोल परम सत्ता नहीं है। According to biblical text, soul is not the supreme power. Okay, Atma is the supreme power, Atma is the omnipresent. तो आत्मा सोल नहीं है। आत्मा की चर्चा कहां तक हो सकती है? जब तक उसका अनुभव ना हो जाए तब तक अनेकों चर्चा आत्मा पे हो सकती है। अबनी प्रधान जी, शंकर प्रसाद जी, अशोक गोयल जी, गौरव सिंह एंड विक्रम सिंह जी, बहुत अभिनंदन। माँ राजेश्वरी जी, बहुत अभिनंदन आपका। अर्जुन चौहान जी, अजित आवड़ी निवादी जी, कल्पना बागड़े जी, बहुत अभिनंदन। गोविंद प्रसाद नीमा जी, सविता नायक, माधुरी कोले, गणेश पवार जी, पिंटू वासवा, हरिमोहन गुप्ता। देवताओं का मनुष्य रूप में अवतार लेती हैं क्या, कृपया बताएं। अपने कल्याण के लिए ले सकते हैं। जयंती भाई पटेल, ज्योति दत्ता जी, चंदन जना जी, अजीत अपराजित, रोहित सिंह जी। इंद्रियों की अनुभूति के आनंद से मुक्ति के क्या रास्ते हैं? ध्यान योग ही मार्ग है। और अपना समझ कि इंद्रियां बंधन है, ये पता चले। विनोद के सूद जी, सूरम पत्याल जी, पंकज सोनी जी, चंदन जना जी। नींद में हम कहाँ खो जा खोते हैं?
अचेतन अवस्था में चले जाते हैं, अनकॉन्शियस में चले जाते हैं, डीप स्लीप, सुषुप्ति में चले जाते हैं। वहां पर हमारी इंद्रियां रेस्ट में चली जाती हैं, ठीक। इंद्रियां जो हैं, फिर स्वप्न और सुषुप्ति की तरंगें चलती हैं। सुषुप्ति में इंद्रियां नहीं होती, कर्म नहीं होता सुषुप्ति में, मात्र कर्म बीज रूप में होते हैं, संस्कार रूप में होते हैं। देव यादव, रमेश पेशवानी जी, प्रभु लाल जी, राजू पाल जी, गोपाल दास जी, राकेश चंद्र शर्मा जी। ऑफलाइन DHYAN YOG के लिए अग्रिम रजिस्ट्रेशन के विषय में जानकारी दे, कोई जानकारी नहीं, अनिश्चित काल के लिए अभी ऑफलाइन नहीं होगा, ऑनलाइन ही चलेगा, ठीक। समय बदलेगा तो फिर देखा जाएगा ऑफलाइन के लिए। अमित तिवारी जी, रजनेश बर्फानी जी, राकेश चंद्र शर्मा जी, शंकराचार्य ने ऐसा क्यों कहा कि जितनी जल्दी संभव हो सके इस संसार से संन्यास ले लेना चाहिए, मतलब संसार से निवृत्ति। हाँ, जितनी जल्दी हो सके। अब जल्दी का मतलब यह नहीं है कि आप घर बार छोड़ के निकल जाएंगे, क्योंकि उनके संन्यास का अर्थ कुछ और है। वो वाला संन्यास नहीं कि जल्दी से छोड़ के कहीं निकलो। जल्दी मतलब जितना जल्दी आप लेंगे उतनी जल्दी मुक्ति को प्राप्त करेंगे, उतने जल्दी आप जीवन के आनंद को प्राप्त कर लेंगे, उस आनंद में अपने स्वरूप की प्राप्ति करेंगे। नहीं तो संसार के थपेड़े और माया के जो लहरें हैं वो अनेकों रूप दिखाएंगी और उसमें व्यक्ति कभी हंसेगा, कभी रोएगा, कभी खुश होगा, कभी दुखी होगा, ये चलता रहेगा क्षणिक रूप से, और फिर बाद में लगेगा कि वो तो बंधन में है। गणेश आम्बे आम्बेकर जी, बहुत अभिनंदन। ग्यावली शर्मा जी, संदीप जैन जी, बंधन से मुक्त होने पर ही समझ आता है कि आप बंधन में थे। जी नहीं, ऐसा जरूरी नहीं है कि बंधन में से मुक्त होने पर ही समझ में आता है कि आप बंधन में थे। यह बात थोड़ी सी जच नहीं रही है। एक व्यक्ति जेल में है, उसको सब कुछ खाने पीने को लिए बढ़िया दिया जा रहा है, तो जेल से बाहर निकलने के लिए सोच नहीं रहा, लेकिन उसको जेल में रहते ही इच्छा प्रकट हो गई कि इससे मुक्त होना चाहिए। और जब तक उसके अंदर इच्छा प्रकट नहीं होगी कि जेल से मुक्त होना चाहिए, तब तक वो मुक्ति का कोई प्रयास भी नहीं करेगा। बंधन में रहते हुए भी बंधन का अनुभव ना होना, यह विडंबना है, यह दुर्भाग्य है। लेकिन जैसे ही बंधन का अनुभव होगा, मुक्ति का प्रयास ठीक उसी समय शुरू हो जाएगा। मुक्ति का प्रयास ठीक उसी समय शुरू हो जाएगा। उषा श्रीवास्तव जी, विष्णु चंद्र मौर्य जी, अरुण पाटिल जी, योगेंद्र पंडित जी, बिमला शाह, एस के मिन्हास जी, गंभीर शाह जी, सरोज कृष्णानी, जेपी गुज्जर, गोपाल शर्मा, हरिंद्र सिंह जी, बहुत बहुत अभिनंदन। बबीता धीमान जी, अभिनंदन। मिथिलेश कुमार जी, गौरव सिंह जी, नरेंद्र रघुवंशी जी। ध्यान की अवस्था में निरंतर आवाज आना, आवाज आना, हाँ आता है, बिल्कुल आता है। गौरव सिंह जी, बहुत बहुत अभिनंदन है।
सभी का इस कार्यक्रम में, लाइव चर्चा में। और कल फिर 9 बजे हम आध्यात्मिक चर्चा लेकर, विवेक चूड़ामणि पे भी चर्चा चल रही है, आगे अन्य विषयों पर भी चर्चाएं आएंगी और विवेक चूड़ामणि के ही बहुत सारे विषय हैं, तो आत्मानुभव से संबंधित, आत्मबोध से संबंधित बहुत सारे विषय हैं, तो उन पर चर्चा चलेगी। ठीक है, तो आप ज़रूर इस चर्चा का लाभ उठाएं और लाभ उठाते हुए आगे बढ़ें। ठीक है, तो इसी के साथ विराम देंगे अभी इस चर्चा को। कल फिर 9 बजे लाइव चर्चा में सम्मिलित होंगे, मिलेंगे और आध्यात्मिक विषयों पर चर्चा करेंगे। तो बहुत बहुत आभार आप सभी का।